हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको स्टीरॉयड क्रीम्स की पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगी। मेडिकल ट्रीटमेंट में स्टीरॉयड का उपयोग 1950 में शुरू हुआ था। आज ये स्टीरॉइड्स डर्मेटोलॉजी या स्किन की बीमारियों में सबसे ज़्यादा काम में आने वाली दवाई है। स्टीरॉयड का उपयोग खाने की गोलियों के रूप में और स्किन पर लगाने वाले क्रीम और ऑइंटमेंट के रूप में किया जाता है। इस वीडियो में हम सिर्फ स्किन पे लगाने वाले क्रीम्स और ऑइंटमेंट्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इनका उपयोग और उससे भी ज़्यादा इनका दुरुपयोग बहुत ज़्यादा होने लगा है। स्टीरॉइड्स कई स्किन डिजीज़ के ट्रीटमेंट में काम में आते हैं, जैसे एक्जिमा और एलर्जी। इनका इलाज स्टीरॉइड से ही किया जाता है। इन बीमारियों में स्टीरॉइड स्किन का सूखापन दूर करते हैं, सूजन और खुजली को कम करते हैं और यदि स्किन में रिसाव हो रहा हो तो उसे भी बंद करते हैं। दूसरा, स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल स्किन की अन्य बीमारियां जैसे सोरायसिस, सबोरिक डर्मेटाइटिस और फंगल इन्फेक्शन में भी किया जाता है। इन बीमारियों में दूसरी दवाओं के साथ इनका इस्तेमाल सूजन और खुजली कम करने के लिए किया जाता है। यदि स्टीरॉयड क्रीम्स और ऑइंटमेंट का उपयोग सोच समझकर संतुलित मात्रा में और जितने दिन करना चाहिए सिर्फ उतना किया जाए तो ये स्किन डिजीज़ के लिए बहुत लाभकारी और सुरक्षित हैं। लेकिन आजकल स्टीरॉयड क्रीम्स का हद से ज़्यादा दुरुपयोग फेयरनेस क्रीम की तरह होने लगा है। स्टीरॉइड्स फेयरनेस क्रीम्स या स्किन को गोरा करने वाले क्रीम नहीं हैं और इनका गोरे होने के लिए उपयोग करने से स्किन में साइड इफ़ेक्ट, शरीर में साइड इफ़ेक्ट और मानसिक साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। ये साइड इफ़ेक्ट उन लोगों को ज़्यादा होते हैं जो हाई पोटेंसी यानी स्ट्रॉन्ग स्टीरॉयड का उपयोग कई दिनों तक अपने फेस और अपने प्राइवेट पार्ट्स पर करते हैं। इसलिए जब भी आप कोई फेयरनेस क्रीम खरीदो, उस क्रीम में क्या है ये ज़रूर देखना चाहिए और जो नाम मैं यहाँ पे बता रही हूँ उसमें से कोई भी स्टीरॉयड आपके क्रीम में है तो उस क्रीम को गोरे होने के लिए बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। कुछ कॉमनली यूज़ होने वाले स्टीरॉयड के नाम हैं बीटामेथासोन या बेटनोवेट, जो आजकल सबसे ज़्यादा गोरा होने के लिए मिसयूज़ या दुरुपयोग किया जाने वाला स्टीरॉयड है। इसके अलावा क्लोबीटासोल, मोमेटासोन और फ्लूसेनोलॉन हैं।
ये सब स्ट्रॉन्ग स्टीरॉइड्स हैं और इनका उपयोग फंगल इन्फेक्शन, मेलाज्मा और सोरायसिस के लिए दिए जाने वाले क्रीम्स में भी काफ़ी होता है। अब मैं ये बताती हूँ कि स्टीरॉयड क्रीम के दुरुपयोग से हमारी स्किन और शरीर में क्या-क्या हानि हो सकती है। अंत में मैं ये भी बताऊंगी कि स्टीरॉयड क्रीम्स लगाकर ख़राब हुई स्किन को कैसे ठीक कर सकते हैं। पहले यदि आप स्टीरॉयड क्रीम को अपने फेस या स्किन पर लगातार दो या तीन हफ्ते से ज़्यादा लगाते हो तो उस जगह की स्किन पतली हो जाती है और वहाँ पर स्ट्रेच मार्क्स भी बन सकते हैं। पतली स्किन में स्टीरॉयड क्रीम बंद करने से इम्प्रूवमेंट हो सकता है, लेकिन स्ट्रेच मार्क्स यदि एक बार बन गए तो वो अक्सर परमानेंट ही हो जाते हैं। इस क्रीम को बहुत दिन लगाने से स्किन पतली हो जाती है और उस जगह पर स्किन की छोटी-छोटी खून की नसें उभर कर ऊपर दिखने लगती हैं। इससे स्किन का कलर लाल दिखने लगता है। यदि आपको पिंपल्स या मुहासे हैं या आपको रोजेशिया की प्रॉब्लम है तो उस पर स्टीरॉयड क्रीम लगाने से इन्फेक्शन और ज़्यादा फैल जाता है। स्किन पर जिस जगह बहुत दिन तक ये क्रीम लगाया जाता है वहाँ बाल भी उगने लगते हैं और स्किन काली पड़ने लगती है। खास करके मुंह के आसपास की स्किन काली पड़ने लगती है। गर्भवती और बच्चों को दूध पिलाने वाली महिलाओं और छोटे बच्चों को स्टीरॉयड क्रीम्स बिना डॉक्टर की सलाह के कभी नहीं लगाना चाहिए। जब कई दिनों यूज़ करने के बाद आप स्टीरॉयड क्रीम को बंद करते हो तो वहाँ पर स्किन लाल हो जाती है, उसमें जलन और खुजली होने लगती है, स्किन सूखने लगती है, उसमें सूजन आने लगती है और कई बार स्किन से रिसाव भी होने लगता है। ये सब स्टीरॉयड क्रीम्स बंद करने के एक हफ्ते से लेकर कई महीने तक हो सकता है। जब स्टीरॉयड क्रीम बंद करने के बाद ये सब रिएक्शन होने लगते हैं तो लोग इतना डर जाते हैं कि वे स्टीरॉयड क्रीम को लगाना छोड़ने के बजाय फिर से उसको लगाना शुरू कर देते हैं। यदि आप स्टीरॉयड क्रीम का उपयोग बहुत दिनों से कर रहे हो और अब उसे बंद करना चाहते हो तो ये कैसे करना चाहिए ये बताती हूँ। सबसे पहले इन क्रीम्स को या कोई भी फेयरनेस क्रीम्स को एकदम लगाना बंद नहीं करना चाहिए, बल्कि रोज़ाना इनकी क्वांटिटी या मात्रा में धीरे-धीरे कमी करना चाहिए और इस तरह से धीरे-धीरे कम करते हुए हफ्ते या दस दिन तक इसे लगाना पूरी तरह से बंद करना चाहिए। इस दौरान अपने फेस पर साबुन बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। सिर्फ ठंडे पानी से दिन में तीन चार बार फेस को वॉश करना चाहिए। यदि फेस पर सूजन या जलन या खुजली होने लगे तो उस पर इमोलिएंट्स जैसे वाइट वैसलीन, प्योर कोकोनट ऑयल या सीटाफिल मॉइस्चराइजिंग क्रीम दिन में तीन बार लगाएं। यदि सूजन, जलन या खुजली इस तरह से पूरी तरह कम ना हो तो एक सिट्राजीन की 10 मिलीग्राम की गोली रात को सोने के पहले खा सकते हैं। यदि सूजन और दर्द ज़्यादा लगे तो एक पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम या क्रोसिन की गोली भी ले सकते हैं। धीरे धीरे दो तीन हफ्ते में स्किन नॉर्मल होने लगेगी। कई लोगों को ये सब बहुत दिन तक रहता है, लेकिन फिर भी कोकोनट ऑयल, वैसलीन या सेटाफिल मॉइस्चराइजिंग क्रीम के अलावा और कुछ भी स्किन पर नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, आशा है मेरे इस वीडियो से आपको स्टीरॉयड क्रीम के बारे में जानकारी मिली है और जो लोग इसे इस्तेमाल करके छोड़ना चाहते हैं उन्हें इसको मेरे बताए हुए तरीके से छोड़ने में आसानी होगी। Thank you.